Rog. कुबेरपुर का नागराज बहुत ही बड़ा धनवान था, लेकिन उसकी स्वास्थ्य अच्छी नहीं थी। बड़े से बड़े वैद्य की भी समझ में नहीं आ पाया कि आखिर इस अस्वस्थ का क्या कारण है। ठीक उसी समय योगानंद नामक एक साधु कुबेरपुर आए। वे शहर के बाहर के आश्रम में निवास करने लगे। उन्होंने योग विद्याओं के द्वारा अद्भुत शक्तियाँ प्राप्त की हैं और वे दीर्घ रोगों की भी चिकित्सा करने की क्षमता रखते हैं। यह नागराज को मालूम हुआ। वह अपनी पत्नी समेत आश्रम में गया और साधु को अपनी स्थिति बताई। योगानंद ने ध्यान से सब कुछ सुनने के बाद पूछा, क्या इस नगर में आपके कोई शत्रु हैं? नागराज ने कहा, क्यों नहीं स्वामी, नगर के सब लोग मेरे शत्रु हैं। मेरी संपत्ति को देखकर सब मुझसे ईर्ष्या करते हैं। आपका अभिप्राय यह तो नहीं कि उनमें से किसी ने मुझ पर काला जादू करवाया हो? योगानंद फिर से पूछा, अपने अड़ोस पड़ोस के लोगों के बारे में तनिक बताइए नागराज जी। क्या कहूँ, सबके सब दुष्ट है। कुछ समय पहले तक कुबेरपुर में मेरा ही महल सबसे बड़ा महल था, किंतु हाल ही में वराह सेठ नामक कपड़ों के व्यापारी ने मेरे महल से भी बड़ा महल बनवाया है और मज़े से रह रहा है। उसके आनंद का क्या कहूँ। नागराज ने जलते हुए कहा, आपके क्या कोई निकट के रिश्तेदार इस गांव में हैं? साधु ने पूछा। उनकी बातें ना करे तो अच्छा है स्वामी जी, उनका नाम सुने तो मेरा कलेजा जलने लगता है। पास ही के गांव में मेरे बंधु हैं। वे सदा इसी ताक में रहते हैं कि हम पति पत्नी कब मर जाएं और जायदाद कब हड़प लें। मेरा मन तो तभी शांत होगा जबकि वे किसी भूकंप अथवा बाढ़ में बहकर मर जाए, नागराज ने क्रोध से कहा। साधु ने नागराज से कोई और प्रश्न नहीं किया। थोड़ी देर तक आंख बंद कर चुप रह गए और फिर बोले, तुम दोनों कुछ समय तक तीर्थयात्राएं करो, तब तक तुम्हारा रोग शायद ठीक हो जाए। नागराज दंपति काशी, रामेश्वर आदि पुण्य क्षेत्रों का संदर्शन करके छह महीनों के बाद कुबेरपुर लौटे। उन छह महीनों में उसकी तंदुरुस्ती बिल्कुल ठीक रही। उसने महसूस ही नहीं किया कि मैं किसी रोग से पीड़ित हूँ। साधु योगानंद भी दक्षिण भारत की यात्रा करने निकले। लौटे महीना भी नहीं हुआ, नागराज फिर से अस्वस्थ हो गया। इसके एक महीने के बाद साधु शहर में आए। उसी दिन नागराज अपनी पत्नी को लेकर उनके दर्शनार्थ गया।
तीर्थ यात्रा कैसी रही? अब आपका स्वास्थ्य कैसा है? साधु ने यूं कुशल मंगल पूछा। स्वामी, क्या बताऊं, जब तक यात्रा करता रहा तब तक कोई बीमारी नहीं रही, मजे से दिन कटे, कोई शिकायत नहीं थी। नगर क्या लौटा, जिन रोगों को मुझसे दूर भागा समझा रहा था, सबके सब भूतों की तरह फिर से मुझ पर हावी हो गए हैं और मुझे पीड़ा पहुंचा रहे हैं। आपकी दी हुई दवाएं खत्म हो गई। अब इस बार साल भर के लिए दवाएं देंगे तो बड़ा पुण्य होगा, नागराज ने गिड़गिड़ाते हुए कहा। वे दवाएं अपने ही घर में बना सकते हैं। दवा बनाने की पद्धति भी आपकी धर्मपत्नी को समझा दूंगा। आप थोड़ी देर तक ध्यान मंदिर में जाकर बैठे रहिए, साधु ने कहा। नागराज के जाते ही साधु ने उसकी धर्मपत्नी से कहा, तुम्हारे पति को कोई रोग नहीं है। चूंकि नगर में वह सबसे अधिक धनवान है, इसलिए संदेह है कि सबके सब मेरे शत्रु हैं। इससे उन्हें भय होता रहता है और यह भय हर क्षण पीड़ा पहुंचाता रहता है। इसी नगर में हाल ही में आकर धनवान बने विराह सेठ से प्रतिद्वंदी हो जाने का भय है। उस पर ईर्ष्या भी इतनी बढ़ गई है कि तुम्हारे पति के मन को शांति नहीं। संदेह, ईर्ष्या, द्वेष, भय रोगों के मूल कारक है। जब तक ये इनसे छुटकारा नहीं पाएंगे तब तक इनका रोग ठीक नहीं होगा। क्षमा कीजिए स्वामी, आप कुछ दवाओं के बारे में बता रहे थे, विनय से नागराज की पत्नी ने पूछा। दवाओं के बारे में? हाँ हाँ, याद आया। मैंने तुम्हारे पति को जो दवा दी उसमें शक्कर और नमक का बस चूर्ण था। मुझ पर तुम लोगों का विश्वास बना रहे इसलिए मैंने ऐसा किया। यह तो स्पष्ट है कि तुम्हारे पति अनावश्यक ही वराह सेठ से ईर्ष्या कर रहे हैं, अपने सगे संबंधियों से द्वेष कर रहे हैं, उन पर निरर्थक संदेह कर रहे हैं। तुम्हें उनके इस ईर्ष्या और द्वेष को हटाने के लिए होशियारी से काम लेना होगा। घर लौटने के बाद नागराज की पत्नी ने पति से पूछा, अजी, नगर में सबका यही कहना है कि वराह सेठ बजे बड़े सज्जन हैं और दयावान भी, परंतु जब देखो आप उन्हें गालियां देते रहते हैं। क्या आपका विचार है कि उनमें अच्छाई है ही नहीं? जरा बताइए तो सही। पत्नी के प्रश्न का समाधान नागराज तुरंत नहीं दे पाया। थोड़ी देर बाद उसने कहा, वह और मेरे साथ अन्याय, ऐसा तो कुछ है ही नहीं। जब इस नगर में आया था तब पहले वह मुझसे मिला, अपना परिचय स्वयं दिया और कहा कि मैं कपड़ों का व्यापार का श्री गणेश करने वाला हूँ, आशीर्वाद दीजिए। अब भी कभी गली में मिलना हुआ तो विनयपूर्वक नमस्कार करता है और कहता है कि आपकी दया से व्यापार अच्छा चल रहा है। तब आपने साधु से क्यों कहा कि वराह सेठ से मुझे द्वेष है?
आप ही जान जाएंगे कि वह आपसे द्वेष नहीं करता। पत्नी ने उसे समझाने का प्रयत्न किया। पत्नी की बातों पर नागराज ने सर हिलाया और कहा, हाँ, तुम्हारा कहना सच लग रहा है। नागराज की पत्नी ने तब एक पुड़िया खोली और साधु की दी हुई दवा कहकर उसे पानी में डालकर पीने को कहा। फिर उसने कहा, वराह सेठ की तरह अपने सगे संबंधियों पर भी आपने द्वेष बढ़ा लिया है। कल आप ही सोचकर बताइए कि उनमें निहित सद्गुण क्या है। अभी आप सो जाइए। यूं नागराज की पत्नी ने साधु की सलाह के मुताबिक अपने पति को समझाया। उसमें विश्वास पैदा किया कि उसका कोई शत्रु नहीं। द्वेष, ईर्ष्या, घृणा आदि दुर्गुणों के कारण ही वे बीमार रहे हैं। अब नागराज भी अपनी कमियों को समझ गया। उसमें अब द्वेष और ईर्ष्या के बदले प्रेम, विश्वास आदि सद्गुणों के स्थान कर लिया। जिन दुर्गुणों से वह पीड़ित था उन्हें दूर भगाने में उसकी धर्मपत्नी सफल हो गई।